Hello my dear students, welcome to the MS Science Academy. मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे fertilization के बारे में। Fertilization बेसिकली इसका मतलब क्या है? Fusion of male and fusion of male and female gametes. Fusion of male and female gametes जब होगा तो उसे हम क्या कहते हैं? Fertilization. Fertilization-Human Reproduction के अंदर एम्पुला रीजन में होता है। अगर हम इसको मोर प्रिसाइसली देखें, यानी कि जो साइट है ampulla for the site for fertilization, site for fertilization, इसको मैं यहाँ ऐसा शॉर्ट फॉर्म में लिख देती हूँ। लेकिन अगर ऑप्शन में एम्पुला इस्थमिक जंक्शन है तो it is the more precise answer, ampulla isthmic junction, isthmic junction, यानी कि, अ, एम्पुला के अंदर fertilization होगा जो कि फैलोपियन ट्यूब का पार्ट है। लेकिन अगर ऑप्शन में एम्पुला ना देके एम्पुला देके और एम्पुला इस्थमिक जंक्शन दिया हुआ है तो आप इसको टिक करेंगे क्योंकि ये मोर प्रिसाइज आंसर है, मोर करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पर जो fertilization है जिसमें मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूज़न होता है, उसके अंदर हम दो, अ, तीन चीज़ों को इन्वॉल्व करते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि मेल और फीमेल गैमेट्स फ्यूज़ हुए हैं तो उनके अंदर सीधे फ्यूज़न हो गया है। सबसे पहले क्या फ्यूज़न होगा? फ्यूज़न ऑफ साइटोप्लाज्म, दोनों के साइटोप्लाज्म फ्यूज होंगे, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम कहते हैं प्लाज्मोगैमी, जिसे हम कहते हैं प्लाज्मोगैमी। उसके बाद साइटोप्लाज्म के फ्यूजन के बाद जब साइटोप्लाज्म फ्यूज हो गया तो अब फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम कहते हैं कैरियोगैमी, जिसे हम क्या कहते हैं? कैरियोगैमी। उसके बाद न्यूक्लियस के फ्यूजन के बाद इसमें फ्यूजन होगा क्रोमोसोम्स का। किसका फ्यूजन होगा? क्रोमोसोम्स का, जिसे हम क्या कहते हैं? एम्फीमिक्सिस, एम्फीमिक्सिस। अच्छा, एक और चीज कि fertilization को हम एक और टर्मिनोलॉजी से जानते हैं जिसे हम बोलते हैं syngamy. Syngamy is the synonym of fertilization. इसमें मेल और फीमेल गैमेट्स फ्यूज होते हैं। दूसरा ये कि सिनगैमी के अंदर यानी fertilization के अंदर सबसे पहले साइटोप्लाज्म फ्यूज होंगे दोनों गैमेट्स के, उसके बाद न्यूक्लियस फ्यूज होगा और उसके बाद क्रोमोसोम फ्यूज होंगे। तो plasmogamy, karyogamy and the amphimixis process के बाद दोनों क्रोमो, दोनों गैमेट्स के क्रोमोसोम आपस में मिक्स होते हैं, then the diploid zygote is formed. अब यहाँ पर ये प्रोसेस कैसे होती है, कैसे sperm अप्रोच करता है, उसकी क्या-क्या स्ट्रक्चर्स एंटर करती हैं, कैसे एक्रोसोमल रिएक्शन होती है, वो सारा पार्ट अभी हम इसमें देखेंगे।
सबसे पहले कि जो insemination प्रोसेस है उसके थ्रू female body के अंदर बहुत मिलियंस ऑफ sperms इजैकुलेट किए जाते हैं एंड मतलब कि sperm जो इतने सारे millions of sperm female body के अंदर डाले जाते हैं। करीबन 20 टू 120 मिलियंस ऑफ sperm जो है पर 20 टू 120 मिलियंस ऑफ sperm पर cubic mm, पर cubic mm, mm semen के अंदर प्रेजेंट होते हैं। यानी सीमन के अंदर हम देखें तो पर, अ, मिलीमीटर क्यूब जो सीमन है बहुत माइन्यूट अमाउंट के अंदर इतने सारे sperms होते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन है कि क्या ये सारे के सारे sperms पहुँच जाते हैं क्या एम्पुला रीजन पे? नहीं। क्यों अब नहीं पहुँचते? तो सबसे बड़ी बात, क्यों नहीं पहुँचते साहब? तो ये इसलिए नहीं पहुँचते क्योंकि इसमें female body, female body अब अप्रोच कितने करते हैं? Only 200 to 250 sperms can, can, uh, and, uh, approach और अराइव टुवर्ड्स द egg. अब बाकी का क्या हुआ? इतने मिलियंस में आए थे, केवल हम कह रहे हैं कि 200 से 250 ही पहुँचे, तो बीच के इतने सारे का क्या हुआ? ये सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। अब बेसिकली ये डिस्ट्रॉय होते क्यों हैं? ये, अ, remaining all destroyed, remaining all destroyed. अब ये डिस्ट्रॉयड क्यों होते हैं? डिस्ट्रॉयड ड्यू टू, अब क्यों डिस्ट्रॉयड होते हैं? Due to high temperature of female body. क्योंकि हमको पता था कि sperm के लिए लो टेम्परेचर चाहिए, तो sperm जो है female body के जो टेम्परेचर है, बॉडी टेम्परेचर, उसको हर कोई sperm टॉलरेट नहीं कर पाता। तो due to high temperature of female body, इसको ये मत कहिएगा कि भाई औरतें तो गर्म दिमाग की होती हैं इसलिए वो सारा sperm <laughs> डिलीट कर देती हैं। High temperature of female body. अब यहाँ पर दूसरी बात कि, अ, जो, अ, female uterus है वो क्या करता है, वो उसे एज ए कई sperms को, मा-, मैक्सिमम sperms को एज ए फैगोसाइटिक बॉडी की तरह ट्रीट करता है। तो फैगोसाइटिक बॉडी की ट्रीट करने की वजह से वो स्प-, अ, जो uterus है वो phagocytic action शो करता है। तो ये क्यों होगा डिलीट या क्यों हो गए omit out destroyed, uh, due to the, due to Phagocytic action of phagocytic action of uterus, uterus के phagocytic action के थ्रू जो है वो डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। अब इसके अलावा जो vagina का acidic pH है, acidic pH ऑफ vagina, इसको, इनकी एक्टिविटीज़ को बहुत डिक्रीज कर देती है या कह सकते हैं कि बहुत लेस कर देती है। अब यहाँ पर ये इतना सब हुआ तो बेसिकली fertilization को बढ़ाने के लिए to increase the chance factor of fertilization क्या-क्या प्रिकॉशंस रखते हैं। तो अगर, अ, टू इंक्रीज, इंक्रीज को ऐसे मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ, to increase the chance factor. Chance factor मैंने क्यों बोला है? क्योंकि fertilization is a kind of chance factor, पूरा चांस पे डिपेंड करता है, ठीक है। Chance factor of fertilization is, fertilization को मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है, और fertilization, तो इसमें क्या होगा, इसमें क्या किया गया है, sperm काउंट बहुत ज़्यादा रखा जाता है। भाई इतने मिलियंस किया तो इतने तो पहुंचे, अब इसमें से एक भी जीत गया तो fertilization हो गया। तो sperm count very high, sperm count को क्या रखा जाता है, बहुत ज़्यादा हाई रखा जाता है। दूसरा जो egg है, egg thousand times bigger than sperm. इस जो egg है वो क-, मतलब कि अगर sperm है अगर इतना छोटा है तो egg इतना बड़ा, मतलब कि उसे थाउजेंड टाइम्स बिगर बनाया जाता है कि वो कैसे भी अगर अप्रोच कर जाए तो, अ, fertilization की प्रोबेबिलिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाए। तो चांस फैक्टर जो है उसको इंक्रीज करने के लिए sperm काउंट बहुत ज़्यादा हाई रखा जाता है। दूसरा, egg का साइज करीबन थाउजेंड टाइम बिगर रखा जाता है, किससे, इस, आ, जो है sperm से। अब हम देखते हैं कि कैसे sperm अप्रोच करता है फीमेल, अ, गैमेट्स तक। अब इसमें आगे हम ये देख लेते हैं कि कैसे उसका अप्रोच पार्ट होगा। लेकिन अप्रोच करने के लिए भी, अ, sperms को, अ, कह सकते हैं कि मैच्योर बनाया जाता है और उस मैच्योरिटी सिस्टम को कहा जाता है capacitation. यानी कि जब sperm, क्योंकि sperm के पास एनर्जी का केवल एक सोर्स है सुक्रोज, अब यहाँ पर सुक्रोज उसको कितना एनर्जी दे सकता है, लेकिन सुक्रोज के साथ साथ उसको कुछ और तरीके से इनेबल बनाया जाता है ताकि वो fertilization के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके, हो सके। तो इसमें हम जो sperm को फाइनल fertilization के लिए मैच्योर बनाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? capacitation. तो capacitation क्या है? It is the final maturity of sperm, final maturity of sperm to make enable, to make enable for fertilization, to make enable for fertilization. अब इस capacitation के अंदर बेसिकली कुछ प्रोटीन्स और आ, कुछ glycoproteins और sterol की कवरिंग acrosome से बाहर निकाली जाती है, लेकिन capacitation मेनली दो जगह किया जाता है, यानी कि sperm को दो जगह maturity दी जाती है, यानी कि दो प्लेसेस हैं, टू प्लेसेस। तो सबसे पहले कौन सा है? epididymis, इसको epididymis में मैच्योर किया जाता है। एंड सेकंड vagina, यानी कि जो capacitation के ऑर्गन है सबसे पहले epididymis and second is the vagina. अब यहाँ पर capacitation के अंदर acrosome, जो acrosome है, ये जो acrosome है, acrosome की कुछ स्टीरोल्स, अगर मैं स्टीरोल्स और glycoproteins को इस तरीके से बनाऊं, स्टीरोल्स और glycoproteins को अगर मैं इस तरीके से डिनोट कर दूं, ये glycoprotein मैंने बना दिया, glycoprotein, और ये आपका sterol, और बेसिकली ये मैंने क्या बनाया है, ये आपका ये acrosome बनाया है, है ना। ये फिर मैंने sperm, इसको अभी मैं पूरा कंप्लीट नहीं ड्रॉ कर रही हूँ। तो जो acrosome होता है, acrosome में glycoprotein और स्टीरोल्स की कोटिंग को बाहर निकाल दिया जाता है। किस प्रोसेस के थ्रू? capacitation प्रोसेस के थ्रू। तो capacitation में sterol and glycoproteins are removed, ठीक है, during capacitation, during capacitation sterol और glycoproteins की कवरिंग को हटा दिया जाता है। अब इससे क्या होता है, ठीक है, अब चलिए ये हटा दिया है, ठीक, हटा दिया है तो इससे क्या हुआ है, acrosome की membrane बिकम permeable, acrosome की membrane permeable हो जाती है for what? For calcium plus ion, for calcium plus two ions. तो इससे क्या होगा, so so acrosomal membrane, acrosomal membrane become more permeable, become more permeable for calcium plus two ion, calcium plus two ions, calcium plus two ion के लिए ये और भी ज़्यादा permeable हो जाती है। उससे क्या फ़ायदा होता है, जब कैल्शियम प्लस टू acrosome के अंदर एंटर कर जाता है, it increases, it increases the sperm activity. ये क्या करता है, sperm की एक्टिविटी को बढ़ा देता है। और sperm की एक्टिविटी बढ़ना ज़रूरी है क्योंकि उसको एम्पुला तक जाना है, एम्पुला इस्थमस जोन तक उसको जाना है। तो यहाँ पर ये हुआ है कि capacitation दो जगह होता है। capacitation बेसिकली क्या है, फाइनल मैच्योरिटी है, epididymis एंड vagina में होता है। इसमें sterol और glycoproteins की जो कोटिंग्स है उनको हटा दिया जाता है, जिसकी वजह से acrosomal membrane ज़्यादा permeable हो जाती है for the calcium plus two ion. फिर कैल्शियम प्लस टू आयन इसमें एंटर होता है और कैल्शियम प्लस टू आयन क्या करता है, sperm की एक्टिविटीज़ को इंक्रीज कर देता है। यहाँ तक अभी तक हमने पूरा समझा कि कैसे क्या-क्या मिक्सिंग हुई, कैसे चांस फैक्टर को बढ़ाया गया fertilization में, प्लाज्मोगेमी, एम्फीमिक्स, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी, एम्फीमिक्सिस, ये सारा पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे sperm के फैट के बारे में। फैट मतलब कि क्या हुआ sperm के भविष्य में। अब sperm का जो भविष्य है वो oocyte डिसाइड करेगा कि वो कितने पार्ट को एंटर करेगा, और oocyte के पास जब sperm एंटर हुआ तो oocyte के अंदर क्या हुआ, ये हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको समझ में आया होगा, और फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझसे बेझिझक कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और, अ, और अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.